Hello friends, welcome to our channel 360 degree engineer. आज की हमारा टॉपिक है फ्रेंड्स वाटर रिक्वायरमेंट्स है इन इंडस्ट्रीज़ में। हम इंडस्ट्रीज़ में कभी भी गए तो फ्रेंड्स इसमें हम लोग को सिर्फ वाटर का नाम पे कभी नहीं सुनते हैं। कभी कुछ लोग बोलते हैं DM वाटर, कभी बोलते हैं Cooling Water, कभी बोलते हैं service water, drinking water, effluent water, storm water, contaminated rain water, ऐसा आपको बहुत ही नाम का वाटर सुनते हैं फ्रेंड्स। ये सब होता क्या है और इंडस्ट्रीज़ में आपको वाटर किस किस में आपको चाहिए, क्या क्या एप्लीकेशंस में आपको वाटर चाहिए और इंडस्ट्रीज़ में हम क्यों वाटर यूज़ करते हैं फ्रेंड्स, आप सारे की डिटेल हम आज आज के वीडियो में हम लोग समझ लेंगे फ्रेंड्स। इसके पहले फ्रेंड्स हम लोग इंडस्ट्रीज़ में पानी का रिक्वायरमेंट इसीलिए यूज़ करते हैं, पानी एक बहुत ही सस्ता रिसोर्स है, हमको बहुत ही चीप और सस्ता रिसोर्स है, इसीलिए हमको यूनिवर्सली पानी को हम लोग यूज़ करते हैं और पानी का एबंडेंट रिसोर्सेस है और सस्ता भी है कंपेयर टू कोई और एप्लीकेशन से कंपेयर करेगा तो। जैसे हम इंडस्ट्रीज़ में आप जाएंगे तो फ्रेंड्स इंडस्ट्रीज़ में फ्रेंड्स आपको ऐसे दिखेगा फ्रेंड्स, आपको सॉरी फ्रेंड्स, आपको इंडस्ट्रीज़ में आपको Cooling Water है मेन हम यूज़ करते हैं इंडस्ट्रीज़ में, हमने पानी Cooling के लिए यूज़ करते हैं, क्योंकि हम लोग को कभी भी इंडस्ट्रीज़ में गया तो फ्रेंड्स आपको ऐसे एक्सचेंजर्स दिखेगा। इवन आप पावर प्लांट में भी गया तो आपको सिंपली आपको कंडेंसर दिखते हैं, हीट एक्सचेंजर्स दिखते हैं, वो सारे ही सारे हीट एक्सचेंजर्स है। उसमें हमको क्या करना है, अगर आपको कोई भी प्रोडक्ट का इसका टेम्परेचर आपको डाउन करना है तब आपको क्या करना है, ये आपको प्रोसेस रिक्वायरमेंट है, क्योंकि बहुत सारे रिएक्शंस है इंडस्ट्रीज़ में वो पर्टिकुलर टेम्परेचर और प्रेशर में ही होते हैं। वो प्रेशर को आपको आल्टर करने के लिए हमको प्रेशर कंट्रोल वाल्व्स होते हैं, पंप्स होते हैं, लेकिन आपको कभी भी टेम्परेचर को आपको चेंज करना है तब आपको क्या करना है, टेम्परेचर को हम डाउन करने के लिए, कम करने के लिए हम लोग टेम्परेचर को कम करने के लिए हम लोग हीट एक्सचेंजर यूज़ करते हैं। और इसीलिए हम लोग जनरली क्या करते हैं फ्रेंड्स, हम लोग हीट एक्सचेंजर या नहीं है तो हम लोग जनरली इसको बोलते हैं, इसमें हम लोग जो भी हमारा ये हमारा ट्यूब टाइप या सेल टाइप होते हैं, हमारा बेसिकली हमारा पानी हमेशा जनरली हमारा पानी ट्यूब में रहता है और सेल में हमारा जिसका फ्लूइड को जिसका हमारा कूल करना है, जिसका हमारा टेम्परेचर कम करना है, वो पर्टिकुलर गैस या नहीं है तो हमारा प्रोसेस फ्लूइड जो भी है वो हमारा सेल साइड जाता है और हमारा जो भी हमारा पानी जाता है ये पानी क्या करेगा, उसका जो फ्लूइड को प्रोसेस फ्लूइड का इसका टेम्परेचर लेकर और इसको जो रिटर्न में हमारा Cooling Water इनलेट ऐसे जाएगा और बीच में पार्टीशन रहेगा फ्रेंड्स, ये दोनों का आपस में कनेक्शन नहीं होगा। सो पानी ऐसे जाएगा, इस ट्यूब्स में जाएगा और इस ट्यूब्स में पानी क्या करेगा, इसका प्रोसेस फ्लूइड का टेम्परेचर कैप्चर करेगा और पानी गर्म होकर फिर इसमें अंदर घुसेगा, दोबारा इसी के अंदर ऐसे घुसेगा। इसके बाद पानी रिटर्न जाएगा और रिटर्न का टाइम पे भी आपको इस गैस का टेम्परेचर और इसको कैप्चर करने के लिए ट्राई करेगा। इसके बाद हमारा पानी ये आउटलेट में चला जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपको कूलिंग टावर में या नहीं है तो जो हमारा आउटलेट में आपको जहाँ आपको छोड़ना है वहाँ आपको छोड़ते हैं जनरली आपको। सो बेसिकली हमारा इंडस्ट्रीज़ में कूलिंग के लिए पानी बहुत ही वाइडली यूज़ करते हैं, क्योंकि आपको पानी एक ऐसा चीज़ है वो आपको जल्दी आपको टेम्परेचर को कैप्चर करते हैं किसी का, और बहुत ही सस्ता रिसोर्स है। इसके बाद है फ्रेंड्स, इंडस्ट्रीज़ में हम लोग DM Water भी यूज़ करते हैं। DM Water जनरेशन करने के लिए हम लोग पानी यूज़ करते हैं। DM Water क्या कैसे क्यों ज़रूरत है फ्रेंड्स, इंडस्ट्रीज़ में हम लोग स्टीम का बहुत ही वाइडली यूज़ करते हैं, क्योंकि हम लोग को आ, हर बार आपको इलेक्ट्रिकल ड्राइव से भी आपको काम हर एप्लीकेशन में आप नहीं बढ़ा सकते, क्योंकि आप कभी भी इंडस्ट्रीज़ में देखेगा तो आपको मैक्सिमम रेटिंग का मोटर है आपको जनरली 4.5 मेगावाट 5 मेगावाट तक आपको मिलता है पहले। तो आपको 4.5 या 5 मेगावाट का ऊपर जनरली कुछ भी आपको मैकेनिकल रिक्वायरमेंट पड़ता है। इसके बाद जनरली पहले एप्लीकेशंस में क्या करते हैं, इसमें स्टीम टर्बाइंस क्रिएट कर देते हैं। स्टीम टर्बाइंस 4.5 मेगावाट का ऊपर जनरली कोई भी एप्लीकेशन आता है उसमें आपको सिंपली स्टीम टर्बाइन का थ्रू इसको मीट करते हैं। सो आपको इवन आपको प्रोसेस का एप्लीकेशन में भी आपको स्टीम टर्ब स्टीम का ज़रूरत पड़ता है। लेकिन आज के ज़माने में इवन आपको 20 मेगावाट तक 20 22 मेगावाट तक भी हमको मोटर्स आ रहे हैं। लेकिन प्रॉब्लम यही है फ्रेंड्स, पहले का एप्लीकेशन में क्या होता है, अगर आपका मोटर का रेटिंग ज़्यादा रहता है तब आपको मोटर का स्टार्टिंग करने में आपको बहुत ही ज़्यादा इंडस करंट लेगा। हमारा सोर्स है इसका जो जनरेशन है उतना कैपेबल नहीं है, इसीलिए हम लोग जनरली स्टीम टर्बाइंस का तरफ से चला जाता है 4.5 मीटर मेगावाट का ऊपर। लेकिन आज का ज़माने में हमको बहुत सारे सॉफ्ट स्टार्टर्स आया है, वीएफडी का टेक्नोलॉजी आया, उसकी वजह से क्या होगा हमको ये आपको हेडेक ही नहीं है ये चीज़ आपको आपको स्टे मतलब आप कोई भी रेटिंग का आप मोटर यूज़ कर सकते हैं थ्रू सॉफ्ट स्टार्टर या वीएफडी का थ्रू। तो आपको इंडस्ट्रीज़ में आप सबसे पहले आपको पावर जनरेशन के लिए भी आपको स्टीम टर्बाइन का थ्रू हम लोग पावर जनरेशन करने के लिए भी हम लोग को स्टीम चाहिए। इवन प्रोसेस में हमारा मैकेनिकल ड्रिवन एप्लीकेशंस में भी हम लोग को स्टीम यूज़ करते हैं। और स्टीम ऐसे ही एक चीज़ है फ्रेंड्स, इवन आपको स्टीम को आप बहुत ही वाइडली यूज़ करते हैं इंडस्ट्रीज़ में। आपको किसी भी प्रोसेस फ्लूइड का टेम्परेचर कम करने के लिए, जैसे मैं आपको बताया था वाटर यूज़ करते हैं। अगर आप किसी प्रोसेस फ्लूइड का अगर आपको टेम्परेचर बढ़ाना है तो उसी हीट एक्सचेंजर में आपको पानी का जगह स्टीम यूज़ करते हैं, सो that ये स्टीम क्या करेगा आपको उस टेम्परेचर को ये प्रोसेस फ्लूइड को ट्रांसफ़र करा के और कंडेंस होकर हमको कंडेंस कंडेंसेट बन जाएगा फ्रेंड्स। सो ऐसा इसीलिए हमको डिफरेंट डिफरेंट है आपको, इसीलिए हमको प्रोसेस फ्लूइड में हमको DM DM वाटर तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। DM वाटर ही क्यों यूज़ करते हैं इसको स्टीम जनरेशन के लिए, मैं आपको आगे इस सीरीज ऑफ लेक्चर में आगे DM वाटर जनरेशन के बारे में बता दूंगा, उसमें हम लोग इन डिटेल डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स। सो आपको बेसिकली आपको Cooling Water भी यूज़ करते हैं DM वाटर जनरेशन करने के लिए भी आपको वाटर चाहिए, उसमें भी आपको DM वाटर आपको स्टीम जनरेशन के लिए चाहिए, उसके लिए भी हम लोग यूज़ करते हैं। इवन आपको DM वाटर है फ्रेंड्स, आप सिर्फ स्टीम जनरेशन के लिए नहीं है, आपको कोई भी केमिकल का कुछ केमिकल से जैसा कॉस्टिक है, एसिड से, उसको अगर आपको डाइल्यूट करना है, क्योंकि आपको मार्केट में कुछ फिक्स्ड कॉन्सेंट्रेशन मिल जाते हैं। जैसा हम लोग मार्केट में देखेंगे तो H two S O four है, हाइड्रोलिक सरफे मतलब H two S O four अगर आप देखेंगे तो वो आपको 98% में ही मिलेगा। अगर आप एच सी एल देखेगा तो आपको 30% कॉन्सेंट्रेशन में ही मिलेगा। ऐसा आप सोडियम हाइड्रोक्साइड खरीदे तो आपको 48% में ही मिलेगा। तो अगर आपको उस परसेंट से लेकर उस कॉन्सेंट्रेशन से लेकर आपको कोई और स्पेसिफिक कॉन्सेंट्रेशन चाहिए, लाइक आपको 20% सोडियम हाइड्रोक्साइड चाहिए, नहीं है तो आपको 10% सोडियम क्लोराइड चाहिए एच सी एल, या नहीं है तो थर्टी परसेंट या 25% का H two S O four चाहिए आपको, तब आपको क्या करना है, उसको डाइल्यूट करने के लिए आप उसमें भी आपको DM वाटर यूज़ करते हैं फ्रेंड्स। सो और, और भी कोई केमिकल है, एसिड से बेसिस है, वो सबको अगर आपको डाइल्यूशन करना है, जो आपका इसका कॉन्सेंट्रेशन लेवल आपको डिजायर्ड तक लेकर जाना है, तो उसमें भी आपको पानी से DM वाटर से यूज़ करते हैं friends, so that so that आपको और कोई रिएक्शन नहीं होगा। DM वाटर मतलब प्योर वाटर है फ्रेंड्स। वाटर का फॉर्मूला है H two S, H two O है वाटर का। अगर उस पानी में ओनली एच टू ओ रहेगा तो उसको हम DM वाटर बोलते हैं। सो प्योर वाटर है DM वाटर मतलब। इसकी बात है फ्रेंड्स, इंडस्ट्रीज़ में हम लोग बहुत बार सुनते हैं Service Water का नाम पे। Service Water मतलब फ्रेंड्स आपको इवन इंडस्ट्रीज़ में कोई भी एप्लीकेशन में Service Water का कोई लिमिटेशन नहीं है फ्रेंड्स, आपको बहुत ही वाइडली एप्लीकेशन में हम इंडस्ट्रीज़ में यूज़ करते हैं Service Water को। इवन आपको बिल्डिंग्स में, वॉशरूम्स में, टॉयलेट्स में आपको जो वाटर जाता है वो भी Service Water है। और इवन आपको कहीं पे भी आपको इंडस्ट्रीज़ में आप देखेगा तो किसी का भी पानी का थ्रू आप अगर आपको वॉश करना है, किसी एक्सचेंजर को वॉश करना है, किसी फिल्टर को वॉश करना है, वो भी आपको Service Water का थ्रू करते हैं। और इंडस्ट्रीज़ में इसकी साथ साथ Service Water को और कहाँ यूज़ करते हैं फ्रेंड्स, इवन हम लोग Service Water को कहीं पे भी आपको Cooling का, अगर आपको बेरिंग का Cooling करते हैं, बहुत सारे एप्लीकेशंस में सिर्फ Service Water को बेरिंग Cooling के लिए यूज़ करते हैं, क्योंकि ये Cooling Water अगर आपको हर जगह लेकर नहीं पाएगा तो आपको Service Water तो हर जगह आपको इंडस्ट्रीज़ में Service Water का नेटवर्क तो आपको हर जगह मिलेगा, लेकिन Cooling Water का नेटवर्क आपको हर जगह नहीं मिलेगा। जहां आपको Cooling Water का नेटवर्क नहीं है वहां आपको Service Water का थ्रू, इसको बोलते हैं वंस थ्रू Cooling इफेक्ट है, आपको बेरिंग का Cooling में जाता है और बेरिंग का सीलिंग के लिए भी हम लोग बहुत बार यूज़ करते हैं Service Water है। ऐसा आपको सीलिंग के लिए, Cooling के लिए, आपको क्लीनिंग के लिए, कहीं पे भी क्लीनिंग करना है या नहीं तो कहीं पे भी वॉशिंग करना है, ये सब एप्लीकेशंस में, इवन आपका बिल्डिंग्स में जो पानी है, हमारा बिल्डिंग्स में जो हमारा वॉशरूम्स में, टॉयलेट्स में जो पानी है, वो सारे के एप्लीकेशंस में हम लोग Service Water यूज़ करते हैं। इसका बाद हम लोग को Drinking Water है फ्रेंड्स। Drinking Water बाय नाम ही आपको पता चल रहे हैं, प्लांट में और इसका एडमिनिस्ट्रेशन बिल्डिंग्स में और नॉर्मल बिल्डिंग्स में आपको Drinking का पानी के चाहिए आपको, वो Drinking पर्पस के लिए इसको Drinking Water यूज़ करते हैं। इसके बाद है फ्रेंड्स हम लोग इंडस्ट्रीज़ में एक और एप्लीकेशन है आपको Fire Water है। हमको कभी भी इंडस्ट्रीज़ में, हर इंडस्ट्रीज़ में आपको Fire का प्रोबेबिलिटी है और Fire होने का चांसेस है, इसीलिए उसको कभी भी हुआ है तो उसको मिटिगेशन करने के लिए आपको कोई एक मीडियम चाहिए। लेकिन आपको इंडस्ट्रीज़ में आपको Fire को मिटिगेट करने के लिए फोम या नहीं है तो वाटर सी ओ टू या वाटर यूज़ करते हैं फ्रेंड्स। फोम सी ओ टू बहुत ही कॉस्टली है, आपको बल्क में आपको कभी भी Fire को रोकना है तो आपको बहुत ही मुश्किल पड़ते हैं और उसको आप हर जगह इसका नेटवर्क में आप लगा नहीं सकते, इसीलिए पानी बहुत ही सस्ता है, इसीलिए हम लोग Fire Water को हम लोग यूज़ करते हैं। इसमें इंडस्ट्रीज़ में आप देखिएगा तो एक Fire Water का नेटवर्क भी होगा, एक Fire Water का पंप हाउस होगा, वहाँ से आपको Fire Water का नेटवर्क मेंटेन होते हैं। Fire Water पंप हाउस में आपको दो प्रकार का पंप रहता है, आपको एक Fire Water मेन पंप बोलते हैं, दूसरा जॉकी पंप बोलते हैं। जॉकी पंप पे इसका Fire Water नेटवर्क में इसका जो डिज़ायर्ड प्रेशर मेंटेन करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं, और हमारा Fire Water पंप को आपको Fire Water का फ्लो मेंटेन करने के लिए यूज़ करते हैं। ये हमारा मेन पर्पज़ है, हमारा इनकमिंग वाटर है फ्रेंड्स। इसके बाद हमको जो हमको इंडस्ट्रीज़ में आप देखेंगे तो जो पानी है आपको जो प्रोसेस में किसी में भी यूज़ कर दिया पानी को, इसके बाद इसको ड्रेन करते हैं, वो सारे वाटर को हम लोग Effluent Water बोलते हैं, क्योंकि इसमें आपको कंटेमिनेशन हो सकते हैं कुछ आपको प्रोसेस में यूज़ करने के बाद उस पानी को हम लोग बोलते हैं Effluent Water बोलते हैं फ्रेंड्स। आपको प्रोसेस में किसी में भी यूज़ कर दिया आप, इसके बाद अगर आप यूज़ कर रहे हैं जैसा पानी का आप कोई भी फिल्टर को आप वॉश किया, वॉश करने के बाद इसका जो ड्रेन आउट पानी है उसको पानी को भी आप Effluent Water बोलते हैं। इवन आपको DM प्लांट में नहीं तो सीपीयू का कंडेंसेट पॉलिशिंग यूनिट में या कोई भी वाटर प्लांट में आप बैक वॉश करते हैं, रिंस करते हैं, वॉशिंग करते हैं, वो सारे की सारे का जो आउटलेट वाटर है वो वो हमारा Effluent Water है। उसको हम क्या करना है, डायरेक्टली आपको किसी में भी आपको डायरेक्टली इसको डिस्चार्ज नहीं कर सकते, इवन ग्राउंड में भी या नहीं है तो आपको डायरेक्ट सी में भी डिस्चार्ज नहीं कर सकते, क्योंकि अभी आपको पोल्यूशन नॉर्म्स बहुत ही स्ट्रिक्ट हो गया था। पहले भी, पहले इसका लिमिट्स इतना क्रिटिकल नहीं है, लेकिन आजकल इसका लिमिट्स बहुत ही ज़्यादा है। आपको डायरेक्ट आप डिस्चार्ज करेगा तो आपको बहुत ही ज़्यादा पेनाल्टी आपको इम्पोज करना इम्पोज करना इम्पोज कर देगा और उसकी वजह से जो आपको इकोनॉमिकली आपको वाइबल नहीं है। इसीलिए आपको जो पानी है इसको हम ट्रीट करके उसका पानी का पैरामीटर्स को हम लोग को नॉमिनल रेंज तक जो आपको डिस्चार्ज लेवल में लेकर आकर फिर डिस्चार्ज करना चाहिए। इवन आपको अभी आजकल इंडस्ट्रीज़ में पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड भी मान रहे हैं जीरो डिस्चार्ज का प्लांट्स बनाने के लिए। जीरो डिस्चार्ज प्लांट मतलब फ्रेंड जो आपको पानी इसको यूज़ करते हैं Effluent वाटर, उसको भी ट्रीट करके फिर हम लोग ये पानी को क्रिएट करते हैं, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं जीरो डिस्चार्ज। जो पानी वेस्ट में जा रहे हैं उस पानी को भी ट्रीट करके उसका ट्रीटमेंट करा के हम लोग दोबारा हम लोग यूटिलाइज करेंगे तो उसको हम लोग जीरो डिस्चार्ज प्लांट बोलते हैं। इसके बाद है फ्रेंड्स इंडस्ट्रीज़ में आपको कंटेमिनेटेड Rain Water बोलते हैं, क्योंकि अगर कभी भी आपको रेन हुआ, कोई भी प्रोसेस प्लांट में आपको रेन हुआ है तो प्रोसेस प्लांट में ऑलरेडी केमिकल प्लांट में उसमें आपको बहुत जगह आपको ऑलरेडी केमिकल पड़ा होगा। उस ऐसा आपको रेन रेन हुआ है तो वो रेन और केमिकल के साथ आपको जो ड्रेन में जाता है वो बेसिकली कंटेमिनेटेड Rain Water है, क्योंकि वो प्योर Rain Water नहीं है। उसको आप डायरेक्टली उस पानी को भी आप डायरेक्टली यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि वो ऑलरेडी आपका इंडस्ट्री में जो आपका केमिकल्स पड़ा हुआ उसके साथ मिक्स हो गया है, उसको भी आप डायरेक्टली डिस्चार्ज नहीं कर सकते। उसको भी आप Effluent ट्रीटमेंट प्लांट होगा हमारा प्लांट में, उसमें करके इसको कंटेमिनेटेड Rain Water को CRWS Water बोलते हैं, इसका नेटवर्क को CRWS नेटवर्क बोलते हैं। और उस पानी को ट्रीट करके और इसका नॉमिनल रेंज आने के बाद ही उसको डिस्चार्ज करना या नहीं है तो जीरो डिस्चार्ज प्लांट में इस पानी को भी यूज़ कर देते हैं। इसका बाद है फ्रेंड्स Storm Water है। Storm Water मतलब आपको जहां आपको Rain Water या नहीं है तो कोई भी पानी लीकेज है उसको आपको कोई भी कंटेमिनेशन नहीं है, उसमें ना केमिकल कंपोजिशन है ना और कोई मिक्स है, आपको पूरा इसको बेसिकली इसको डिफ़ॉल्ट आपको डायरेक्टली आपका अगर इसको डिस्चार्ज कराना चाहते हैं, जैसे आपको कहीं पे भी इवन आपको प्लांट एरिया का छोड़कर आपको कोई ऑफिस बिल्डिंग में नहीं है तो कोई नॉमिनल आपको जहाँ आपको प्लांट नहीं है, जहाँ आपको केमिकल एक्सपोजर नहीं है, वहाँ जो आपको Rain Water बन रहे हैं नहीं है तो कोई भी आपको वाटर लीकेज का वजह से जो आपको ड्रेनेज बनते हैं पानी का, वो सारे ड्रेनेज वाटर को हम लोग को Storm Water बोलते हैं और उस Storm Water को आप डायरेक्टली डिस्चार्ज करा सकते हैं। ये Storm Water ही एक ऐसा वाटर है फ्रेंड्स आपको इंडस्ट्रीज़ में इसको डायरेक्टली आप सी में या नहीं तो अंडरग्राउंड में इसको डिस्चार्ज करा सकते हैं। सो ये सारे एप्लीकेशन है फ्रेंड्स वाटर का इंडस्ट्रीज़ में। हमारा साथ आगे भी बनाते रहिए for more and interesting videos. Thank you friends.